नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम basic electricity से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले रहे हैं जो कि काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे भी जा चुके हैं। दोस्तों, अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बंद डी.सी. परिपथ में किसी संगम पर धाराओं का बीजगणितीय योग होता है। इसके ऑप्शन हैं ए शून्य, b अनंत, सी इकाई, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है शून्य। दोस्तों, ओम के नियम के अनुसार किसी प्रतिरोधक के सिरों पर पैदा होने वाला विभवांतर अनुक्रमानुपाती होता है। इसके ऑप्शन है ए विद्युत वाहक बल के, b धारा के, सी प्रतिरोध के, डी वोल्टेज के। इसका सही उत्तर है धारा के। दोस्तों, वैद्युतिक परिपथ का वह गुण जो वैद्युतिक ऊर्जा को ऊष्मा में परिवर्तित करता है कहलाता है। इसके ऑप्शन है ए धारा, b वोल्टता, सी विद्युत वाहक बल, डी प्रतिरोध। इसका सही उत्तर है प्रतिरोध। दोस्तों, यदि किसी कार्बन प्रतिरोधक की चौथी पट्टी का रंग लाल हो तो उसका उसकी सहन सीमा होगी। इसके ऑप्शन है A one percent, B two percent, C five percent, D ten percent. इसका सही उत्तर है 2%। दोस्तों, यदि 12 ओम प्रतिरोध वाले तार को मोड़कर एक वृत्त का रूप दे दिया जाए तो उस वृत्त के व्यास के सिरों के बीच प्रतिरोध का मान होगा। इसके ऑप्शन हैं ए 122, b 62, सी 32, डी 2। इसका सही उत्तर है 32। दोस्तों, यदि कार्बन प्रतिरोधक पर अंकित पट्टियों का रंग क्रमशः पीला, बैंगनी, नारंगी एवं चांदनी हो तो उसका प्रतिरोध का मान होगा। इसके ऑप्शन हैं ए सैंतालीस के टू प्लस टेन प्रतिशत, b सैंतालीस K two plus five percent, C चार सौ सत्तर K two plus ten percent, D सैंतालीस सौ के टू प्लस टेन परसेंट। इसका सही उत्तर है सैंतालीस के टू टेन परसेंट। दोस्तों, किसी सेल अथवा बैटरी का विद्युत वाहक बल नापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला यंत्र है। इसके ऑप्शन हैं ए धारा मापी, b वोल्टता मापी, सी ओम मापी, डी वाट मीटर। इसका सही उत्तर है वोल्टता मापी। दोस्तों, प्रतिरोध का मात्रक है, इसके ऑप्शन है A ohm, B siemens, C volt, D henry. इसका सही उत्तर है ओम। दोस्तों, यदि आर ओम प्रतिरोध वाले तार की लंबाई को खींचकर दोगुना कर दिया जाए, जिससे उसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल घटकर आधा रह जाए तो उसका नया प्रतिरोध होगा। इसके ऑप्शन है A R, B two R, C two by R, D four R. इसका सही उत्तर है फोर आर. दोस्तों, धात्विक तार का प्रतिरोध तापमान वृद्धि से, इसके ऑप्शन हैं ए बढ़ता है, बी घटता है, सी अपरिवर्तित रहता है, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बढ़ता है। दोस्तों, एक पदार्थ से बने समान लंबाई के तारों ए तथा बी के व्यास क्रम से डी तथा डी हैं। यदि D is equal to two D हो तो तार ए का प्रतिरोध तथा तार बी की तुलना में होगा। इसके ऑप्शन हैं ए आधा, बी दो गुना, सी चार गुना, डी चौथाई। इसका सही उत्तर है चौथाई। दोस्तों, कौन सा कथन सही है? इसके ऑप्शन है ए धारा अदिश राशि है और धारा घनत्व सदिश राशि है, बी धारा सदिश राशि है और धारा घनत्व अदिश राशि है, सी दोनों अदिश राशियां हैं, डी दोनों सदिश राशियां हैं। इसका सही उत्तर है धारा अदिश राशि है और धारा घनत्व सदिश राशि है। दोस्तों, यदि विभवांतर नियत हो तो किसी परिपथ में संयोजित प्रतिरोध के मान को घटाकर आधा कर देने पर उत्पन्न ऊष्मा का मान हो जाता है। इसके ऑप्शन है ए दो गुना, बी आधा, सी चार गुना, डी चौथाई। इसका सही उत्तर है दो गुना। दोस्तों, यदि 202 प्रत्येक के तीन प्रतिरोध उपलब्ध हों तो इनके संयोजन से न्यूनतम प्रतिरोध कितना प्राप्त किया जा सकता है? इसके ऑप्शन है ए बाईस, बी बासठ, सी दो बाई तीस, डी एक बाई बत्तीस। इसका सही उत्तर है दो बाई तीस। दोस्तों, व्हीटस्टोन सेतु का उपयोग किया जाता है। इसके ऑप्शन है ए निम्न प्रतिरोध मापने में, बी उच्च प्रतिरोध मापने में, सी निम्न तथा उच्च दोनों प्रकार के प्रतिरोध मापन में, डी विभवांतर मापन में। इसका सही उत्तर है निम्न तथा उच्च दोनों प्रकार के प्रतिरोध मापन में। दोस्तों, वोल्ट विद्युत वाहक बल वाली सेल को नगण्य प्रतिरोध वाले परिपथ से संयोजित करने पर धारा प्रभाव का मान पाँच एम्पियर हो तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध होगा। इसके ऑप्शन हैं ए जीरो पॉइंट बयालीस, बी बारह, सी बावन, डी एक सौ दो। इसका सही उत्तर है जीरो पॉइंट बयालीस। दोस्तों, विद्युत वाहक बल अथवा विभवांतर की शुद्ध माप के लिए किस प्रकार का वोल्ट मीटर अधिक उपयुक्त होगा? इसके ऑप्शन है ए निम्न कॉइल प्रतिरोध वाला, बी उच्च कॉइल प्रतिरोध वाला, सी शून्य कॉइल प्रतिरोध वाला, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है उच्च कॉइल प्रतिरोध वाला। दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसके ऑप्शन है ए गैलियम तथा सिलिकॉन दोनों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर होती है, बी गैलियम तथा सिलिकॉन दोनों में चार संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, सी गैलियम की अपेक्षा सिलिकॉन में संयोजी इलेक्ट्रॉन अधिक होते हैं, डी सिलिकॉन की अपेक्षा गैलियम में संयोजी इलेक्ट्रॉन अधिक होते हैं। इसके, इसका सही उत्तर है गैलियम तथा सिलिकॉन दोनों में चार संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। दोस्तों, प्रतिरोध मान के दो प्रतिरोधक समानांतर क्रम में जोड़े गए हैं, कुल प्रतिरोध मान होगा। इसका सही उत्तर है दस हजार। दोस्तों, आयन एक आवेशित परमाणु होता है। इसके ऑप्शन हैं ए सत्य, बी असत्य, सी कुछ कह नहीं सकते, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सत्य। दोस्तों, भौतिक विज्ञान की वह शाखा जिसमें बाह्य बलों के प्रभाव में इलेक्ट्रॉन तथा आयन की पदार्थों अथवा निर्वात में से होने वाली गति के अनुप्रयोगों का अध्ययन किया जाता है, वह कहलाती है। इसके ऑप्शन हैं ए परमाणु भौतिकी, बी नाभिकीय भौतिकी, सी इलेक्ट्रॉनिक्स, डी कंप्यूटर विज्ञान। इसका सही उत्तर है इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, किसी तत्व के परमाणु में विद्यमान प्रोटॉनों तथा न्यूट्रॉनों की संख्या का योगफल कहलाता है उसका ए परमाणु भार, बी अणुभार, सी परमाणु संख्या, डी अणु संख्या। इसका सही उत्तर है परमाणु भार। दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉन को व्यक्त किया जाता है। इसके ऑप्शन है ए ई के द्वारा, बी पी के द्वारा, सी ऑन के द्वारा, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ई के द्वारा। दोस्तों, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में क्या नापा जाता है? इसके ऑप्शन है ए धारा, बी ऊर्जा, सी आवास, डी विभवांतर। इसका सही उत्तर है ऊर्जा। दोस्तों, परमाणु के नाभिक का व्यास होता है ए दस मीटर, बी दस से दस मीटर, सी दस से चौदह मीटर, डी दस से अट्ठारह मीटर। इसका सही उत्तर है दस से चौदह मीटर।
दोस्तों, किसी परमाणु की डी उपेक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या होती है। इसके ऑप्शन हैं ए दो, बी छः, सी दस, डी चौदह। इसका सही उत्तर है दस। दोस्तों, किसी परमाणु की अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉनों से अधिक नहीं होते हाइड्रोजन को छोड़कर? इसके ऑप्शन है छः, आठ, अठारह, बत्तीस। इसके ऑप्शन, इसका सही उत्तर है आठ। दोस्तों, हाइड्रोजन परमाणु की प्रथम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों का घूर्णन वेग प्रकाश के वेग का होता है। इसके ऑप्शन है ए वां भाग, बी दूसरा भाग, सी अठारहवां भाग, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है दूसरा भाग। दोस्तों, हाइड्रोजन परमाणु का आयनीकरण विभव होता है। इसके ऑप्शन है ए एक पॉइंट छत्तीस वोल्ट, बी तेरह पॉइंट सिक्स वोल्ट, सी एक सौ छत्तीस वोल्ट, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है तेरह पॉइंट सिक्स वोल्ट। दोस्तों, प्रकृति के मूल कण हैं। इसका सही उत्तर है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। दोस्तों, किसी परमाणु का परमाणु क्रमांक उसमें उपस्थित डैश की संख्या होती है। इसके ऑप्शन हैं ए न्यूट्रॉन, बी इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन, सी न्यूट्रॉन या प्रोटॉन, डी मेसोन। इसका सही उत्तर है इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन। दोस्तों, विद्युत धारा या प्रभाव धन वस्तु से ऋण वस्तु की ओर माना जाता है, जबकि इलेक्ट्रॉन का प्रभाव। इसके ऑप्शन है ए धन वस्तु से ऋण वस्तु की ओर माना जाता है, बी ऋण वस्तु से धन वस्तु की ओर माना जाता है, सी धन से ऋण अथवा ऋण से धन किसी भी दिशा में हो सकता है, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऋण वस्तु से धन वस्तु की ओर माना जाता है। दोस्तों, जिस धारा का मान तथा दिशा समय के साथ आवर्ती रूप में परिवर्तित होते रहते हैं वह कहलाती है। इसके ऑप्शन हैं ए दिष्ट धारा, बी चालन धारा, सी प्रत्यावर्ती धारा, डी जया धारा। इसका सही उत्तर है प्रत्यावर्ती धारा। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, इससे कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना न भूलें ताकि उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।